हेलो इस्टुडेंट, बॉर्निंग, बोलो फ्यू, आज जो है बेटा आपका एट क्लास में स्वागत है तो बेटा आज मैं जो है आपको ये बताना चाहूँगी कि आज का टोपिक या नहीं आज का टोपिक है हमारा लेशन 14 जो आपकी टेक्स्ट बुक यान के बसंद में है तो लेशन 14 में जो है कल मैंने आपको उसका पाठ का सार तो पाठ का सार और इस द्वारा जो है ये रचित पाठ है तो ये जो है अन्पूर्णा नंद द्वारा राचित एक बाठ है और इस पाठ में जो है अन्पूर्णा द्वारा इसमें बताया गया है कि अन्पूर्णा ने बताया एक काल्पनिक कहानी है एक कल्पन की गई है कि जो अंग्रेज होते हैं वे हमारी भारत की पुरानी चीजों का इखटा करना है ये उनका संग्रें करने पाठ जो है इसमें अन्पूर्णा नंद ने जो है कटाक्स किये हैं कि जो लोग है भारत की आज भी आज भी पुरानी चीजों को इखटा इनके मुका संग्र है क्यों करते हैं तो उसमें अन्पूर्णा नंद जी ने खटाक्स किये हैं तो इसमें जो है सभी बच्चे में बूप निकाल देंगें आज जो है मैं आपको इसमें अंपरी लोटे में मुख्य पैरे करवाँगी सभी बच्चे खट पर रेडिंग की होगी अवश्य आपने मैंने कल भी आपको कहा था कि जो है अवश्य रेडिंग करेंगे तो आज हैने के मुख्य गद्यांस जो फियाके एक्जाम में भी आया करते हैं उनमें से question answer आफको put करने यान के find करने होते हैं तो इस तरीके से आज मैं मुख्य गद्यांस आफको करवाना तो इसमें जो है सबसे first गद्यांस आफकी मुख में है पत्नी ने एक दिन एक आये 2500 रुपे की मांग पेश की और तब उनका जी एक बार जोर से संसनाया किसका जी संसनाया उनकी पत्नी का जोर से संसनाया उससे में आ गया निकेक तरीके से और फिर बैठ गया, उनकी यह दशा देखकर पतनी ने कहा, डरिये मत, आप देने में ऐसा मर्थ हो तो मैं अपने भाई से मांग लूँगे, लाला च्छावलाल जो है दिल मिला उठा, यानि कि गुस्से में खोटा, गुस्सा आ गया, उनको दिल मिला न, यानि कि गुस्सा आ मांगोगी, मुझ से ले लेना, किसने कहा था यह, जावलाल ने अपनी पतनी को कहा था, तो आप जो है इसके डेटेल्स एक तरीके से भ्याख्या, मैं इसको बताऊंगे, आप जो अपने सब्दों में आंसर देखते हैं उसके डेटेल्स, तो इसमें बेटा, लाला जावला पैसे के मामले में तो बहुत ही कंजूक्ष रहती थे, आपको भी पता है जैसे आपने पढ़ा, किन्तु एक दिन जब उसकी पतनी ने उससे धाई सुर्पे देने को कहा, तो एक बार तो लाला जावलाल का गी, जो है जी, यानि यह मन संसना गया, क्यों मांग लिए धाई स उसलबेन होने, अर्थाँ लाला जी कुछ घबरा गए, उसकी दशाफ को देखते हुए, पतनी ने कहा कि आपको डरने की आवशर्पता नहीं है, यदि आप मुझे रुपे नहीं दे सकते ये, तो उपने भाई से उप्झे मुआने लेगी, यई अपने भाई से मांग भाई से पैसे मांगने की बात सुनकर लाला जाओ लाल को जो है क्लोता है कि मेरे होते विए जो है वो अपने भाई से अपने माई के मैं जो है एक मांग करेड़ी पैसे के लिए तो उन्होंने जो है बड़े प्रभावसाली ठंग से कहा कि 2800 रुपए के लिए भाई से रीक मांगी मैं तुम्हें यह रुपे दे दूँगा और कहने का भावी है कि लाला जाओ लाल ने जुरी जुरी शान दिखाते हुए जो है प्रियास किया कि मैं दे दूँगा कोई बात नहीं मैं दे दूँगा जबकि उसके पास कोई रुपे नहीं थे एक जुटी शान दिखाए ना उसमें हाँ ठाइस उरुपे भाई से मांगोगी चरों पोई खै मैं ले दूँगा तो यह जो है इसका रम डिटेल्स मैंने आपको बताई है तो इसमें अगर आप से कोईशन पूछ लिया जाए कि लेखक लाला जाओ लाल के शेखी कैसा सभाब था उनका उनका उले की चीट या उनके बारे में बताई ही तो लाला जाओ लाल का शेखी सेखी मारना तो उनका जो है सभाब था और कोईशन अगर इसमें पूछ लिया जाए कि भासा कैसी है भासा सहचरल और बेटा परवाहा मैं है कुंसी भासा है भासा जो है सहचरल और परवाहा मैं है अब आत्मक इसमें संबाद हुआ है क्योंकि वो उसे पती से पैसे माँ रही थी और वो उस पर वहस एक तरीके से क्या करोगी क्या करने के लिए चाहिए तुम्हें डाई सोर बे और फिर उसमें जो है उसने कहा था उनकी बत्मिने मैं भाई से लिये लो तो इसमें संबाद का भी जो है, वालन हो आया संबाद किया गया, संबाद आत्मक शेलिक का बढ़ना निसमें किया गया है सेकिन प्रेशन अपनी पर्दिश्ठा खा था, अपनी ही घर में अपनी शाक का था और देने का पक्का बादा करकि अगर जब देने सके तो अपनी मन में वह क्या सोचीगी उसकी नजरों में मैं उसका क्या मुल्य रह जाएगा उसकी नजरों ने यानि कि मैं उसका जो है क्या मुल्य रह जाएगा अपनी बाबा ही की सेंकडों गाथाएं सुना चुके थे अब तो एक काम बड़ा तो पड़ा तो चारो खाने चित हो रही है कौन जहुला तो यह पहली बार उसने मुझों खोल कर कुछ रुपियों का सभाव किया था उसकी पत्री ने इस समय अगर तुम दबा कर क्या अगर इस समय आप दुम दबा कर तो यानि में कि गर्दन को दबा कर निकल भागते हो तो फिर उसे क्या मुझोँ दिखाओ Anda तो अगर बात बेटा इसका हम आप से प्रेशंद मागेंगे तो आप क्या लिखेगे कि प्रस्तु पर्दु पंक्तिया जो है हमारी हिंदिगी पाठ्य पुस्ता बसंत भागतीन में संक्लित है, संक्लित अगबरी लोटा नामक पाठ से ली गई है, और इसके लेखा सिरी अनकोर नानंद वर्माजी है, अगर संदर्ब पूछ लिये जाए, संदर्ब यनकी सोटनो नाटिस के मुख्य पेरे में किसके बारे में क्या वर्नन है, एक लाइन में उक्तर दे देगे, तो इसमें क्या लिखाएंगें, लाला ज्हाउ-दाल के द्वारा पत्नी को ढाई सो रुपए देने का प्रबंधन हो सकने का, उनके मन की दशा का वर्नन किया है, यह मैं आपक जो है कई बार बता चुकी हूँ बेटा यानिके इसको जो है हम उंगे इसमें बोलेंग शॉर्ट नोटिस यानिके संसित में जो है इतन ना देगी इसको जो है कुछी सब्दों में इसका उत्तर देना अब लाख्या देखे इसकी इसकी डेटेल समकिस तरीके से अपने ज़दों में कहें है लाला चाउला ने अपनी पत्नी को धाई सोर रुपे साथ दिन के अंदर साथ दिन के अंदर देने का बादा किया था किंतो चाह दिन बीत जानी पर रहे रुप्यों का कोई परबन नहीं कर सका था कौन लाला चाउला तो इसलिए वे बड़े चिंतित थे और वे जो है मन ही मन सोच रहे थे कि सबसे बड़ा परशन तो उसकी इज़द का था कि उसने जो है बीपी को कहते था चल मेरे से ले ले नहीं थी तो उसने अपने ही घर में अपनी पत्नी की विश्वास का परसंद था यानि कि कि यदि वहर उपे नहीं दे सका तो उसकी पत्नी उन पर जो है कभी विश्वास नहीं करे ले एक विश्वास रता ना क्योंकि उसकी पत्नी को पैसे चाहिए थे और उसने जो है उन को ये कह दिया था कि मैं देतूँगा आप अपने जो है भाई से ना मांगेगा यानकी इज़त का सवाल था तो इसमें पत्नी की नजरों में उनकी वबाते का जो है क्या मुल्य रह जाएगा इस तरीके का भी जो है उनके सामने कुशन उपता है पर्शन उपता है तो उनकी कहने का भाव ये है यदि लाला जाओ लाल अपनी पत्नी को धाई सुन पे नहीं दे सकेंगे तो वह अपनी पत्नी की नजरों में जूटे शाबित होंगे और भविश्य में वे कभी भी उनसे पर जो है कोई भी भरोसा नहीं करेगी कभी भी जो है उन पर कभी भी भविश्य में भरोशा नहीं करेगी लाला जहुलाल अपनी पत्नी को अपनी बाहदुरी के जो है अन्य किसे सुना चुके थे पहले कि मैंने ये किया मैंने वो किया मैंने ऐसे किया बाहदुरी के ऐसे ही तो किसे सुनाते हैं बढ़ा चढ़ा कर अब यदि वह एक काम करने को कहती है और उसे पूरा करने में वे पूनते हैं यदि ऐसा फ़ल रहते हैं तो उनकी जो है किरक्री हो जाएगा एक तरीके से हैं यदि कुछ भी मतलब उनका समान इज़त या उनको खरा उतारने का जो है वो कुछ भी नहीं रह पाएगा किरक्री हो जाएगे पत्नी ने पहली बार उनसे कुछ रुपियों का जो है मांग लिया था मांग की थी यदि वे इस बार इस कारिये में डर कर भाग गए तो वे पत्नी को क्यामो दिखाएगे अर्थार पत्नी के सामने कैसे जाएगे तो ये जो है इसमें इसका सार मैंने आपको बताया है तो इसमें उदर विशेस लाला च्छाव लाल के द्वारा थाईसो रुपे का प्रबन ने होने पर उनकी चिंता में मनोदशा का वार्नन किया गया है और आपको पताया है जो मैंने पाट का शार मता था तो उसमें मैंने बता था आपको कि वो धाईसो रुपे उनके पास नहीं थे किसके पास जाउलाल के पास नहीं थे तो वो जो है अपने अभिन मेत्र यानि कि बिलबाशी मेशर के पास भी 500 रुपे के लिए गये था उसको कह था 2-4 दिन में 200 रुपे का परबंद कर दो तो ये मैंने दूसरा पेरा आपको बताया अब थाड़ पेरा देखेंगे आप भासा वो ही सहेट्सरल और मुहावरेदार है बेटा भासा सहेट्सरल पूरे यह एक जो ये निमद है इसमें पूरे बब में जो है भासा सहेट्सरल का जो है इसमें मारमिक वार्णा किया गया है तीसा पेरा आपके भूप में है बहे पानी तो जरूर लाइन पर किलास लाना भूल गई थी कोन उसकी पत्नी केवर लोटे में पानी लिए वह प्रकट हुई यानिके अंगे सामने आई और फिर भी लोटा जो है सन्योग से वह जो अपनी बेढ़ंगी सूरत के कारण लाला जाओ लाल को यानिके सदा से नापसंद था जो लोटा जाओ लाल को काफी समय से नापसंद था उसकी साल का ही बना पर कुछ ऐसी जाओ लाल को सदा से जो नापसंद था लोटा भूत पुराना लोटा था या तो नया साल दो साल का ही ने उन ही बना पर कुछ ऐसी गढ़न जो है उस लोटे की थी कि उसका जो है बाप डमरू भी चिलम रही हो डमरू भी यानि कि डमरू चिलम रही हो देखते हैं कैसे अब मैं इसका बताऊंगी आपको क्या कहना चाहता है लेखर लेखर ने बताया कि लाला ज्हावलाल रुपेओं की जो है चिंता में मकान की चट पर टहल रहे थे क्योंकि उन्होंने जो है अपने मीत्र विलवासी जी को कमाना की जो है रुपे का रहन करें तो उसकी चिंता ने जो है अपने चट पर टहल रहे दिलवासी को ज्हावलाल जी तो उनको जो है टहलते टहलते माप्यास लग गई थी और उन्होंने जो है अपनी पत्नी को आग रह किया था कि पानी ले आए और वो पानी लेकर आए तो ऐसे लोटे में लेकर आए जो कि उन्हें पसंद भी नहीं था बेटा और उसके साथ जो है पानी पीने का गिलास वो नहीं लेकर रही अब जब गिलास नहीं होगा तो पाना कैसे प्या जाएगा गिलास जो है वो भूल गई थी और वह तो लोटे में ही पानी ले आई थी और कैसा लोटा था ये भी आपको बताया ना ने वो बेढ़ंगा लोटा था कैसा लोटा था यानि कि बेढ़ंगा काफी दिन हो गए थी उसको साफ करे हुए तो वहे तो लोटे में ही पानी ले आई और वहे लोटा भी पुराना वो लोटा जिसमें पानी लेकर आई वो लोटा कैसा था? यानि कि वो लोटा भी होते पुराना था तो इसमें पुराना लोटा होने के कारण वहे चारो और से दबा हुआ वा और भट्टा था यानिकि उसमें फुटा हुआ यानिकि गिव जाता है तो उसमें एक तरीके से दाब हो जाते हैं उस लोटे को देखते ही लाला च्छाउ लाल को गुष्णा आ जाता है कि घर में यही लोटा मिला कि मेरे को पानी देने के लिए तो जैसे लाला च्छाउ लाल को पानी पीते हैं तो गिलास में साथ में क्यों की पतनी को भी पैसे नहीं मिले थे दो-तीन दिन हो गए थे पैसे नामी लिने के कारण तो उनका मन भी जो है रुखा था और ऐसे लोटे में वो यानि कि अपनी ना मन के बिना मन के पानी लेकर आई थे उस लोटे को देखते ही लाला ज्हावला को भुसाता है क्योंकि वह लोटे का जरा भी पसंद नहीं करता था और लोटे को जो है बने भी अभीम उसके लग से जो है दो मरसिख हुए थे एक तरीके से किन्तो उसकी सूरत जो है पिगड़ गई थी लोटे की दशा देखकर लगता था कि इसका पिता जो है निश्चित रूप से डम रूप के आपहर खा रहा होगा कि लोटे को देखकर जो है लाला जहुला हो यह लगता है कि इसका लोटे का जो पिता है वो किस आकार कर रहा होगा यानिके डम रूप के आकार का रहा होगा डम रूप के आकार का जो है वो लोटा बना होगा था एक तरीके से तो पिता पर उत्र, रोटा जो है किस पर हुआ पिता पर, यानिके इसका जो पिता है वो दम्रू के आकार का रहा होगा, और मा चिलम जैसी रही होगी, तो इसमें जो है लाला जाउलाग ने रोटे के भी माता पिता की जो है संग्या दी है, माता पिता कैसे थे, तो उसकी भी संग्या का पर्णन किया गया है इसमें कि माता पिता कैसे हैं कहने का भाव है कि लोटे का आकार कुछ-कुछ डंगु जैसा और कुछ-कुछ जो है चिलम जैसा था यानिकि जब अलाद होती है या बेटा-बेटी होती है तो माता पिता को जो है चिलम का आकार बताया गया लाला झाउला ने और पिता को जो है डम रू कि आकार का बताया गया इसमें अंदर हम विशेश देना चाहेए लोटे का अकाथा बढ़नन जहें बड़े व्यंगे दह से इसमें किया गया है उसकी बुराई करते हुए व्यंगे ये बुराई अनौचना करते हुए जो है यहां पर लोटे का बढ़नन किया गया है अर बेटा इसमें हम करेंगे फोर्थ पैरा फोर्थ पैरा है इसमें लाला जावला ने देखा कि इस भीड में प्रधान पात्र एक अंग्रेज है जो नक्षिक से जो है भिगा हुआ है क्योंकि वो लोटे से जैसे जावलाल पानी पिरा था उसके उपर गिल गया था पानी नीचे लोटा गिल गया था पहले छज्जे पर गिला और फिर उसके छज्जे से उसके अंग्रेज के उपर जो है सारा पानी गिल गया था और जो अपने एक पैर का हाव से सहलाता हुआ दूसरी पैर पर जो है नाच रहा है उसे के पास अपराधी लोटे को भी देखकर जो है लाता जहुलाल जी ने फोरन दो और दो जोड़ कर इस्थिती को समझ लिया यानिकि जो जहुलाल जी ने यहाँ पर क्या हो रहा है अंगरेज क्या ड्रामा कर रहा है उसने दो उट दो को चोड़ कर समझ लिया कि क्या ये एक नाटा के तरीके से हो रहा है गिरने से को यानि कि गिरने से पहले लोटा एक दुकान के साइबान से टकराया और वही टकराकर उस दुकान पर खड़े उस अंग्रेज को उससे जो है साहबान इसनान खड़ाया उस लोटे से जो है साइबान एक मैंने यहाँ पर आपको बताया कि साइबान यानि कि चल्जा साइबान मतलब चल्जा और यह सब्दा है सांगो पान सांगो पान यानि कि संपुन सांगो पान यानि कि संपुन जो है इसनान कराया पूरे तरीके से जो है छज्जे से जैसे छज्जे पर लोटा किरा तो वह जो है एक तरीके से वो लट गया लोटा और उसको जो है अंग्रेज को सांगोपान यंगे उन तरीके से पूरी तरीके से सांगोपान पूरी तरीके से इसना कराया फिर उसी से जो है बोट पर आगिरा बोट यंगे जूते पर फिर बाद में जो है वही लोटा वही लोटा जो है उसके बोट पर आगिरा किसके अंग्रेज के अब लेखक का कथने इसमें इसकी व्याक्या कि लाला जावलाल छत की मुडेल पर खड़े होकर जो है लोटे से पानी पी रहे थे तो उसके हाथ में पानी का लोटा नीचे गिर जाता है और लोटे के गिरते ही गली में शूर मच जाता है इससे पहले की जावलाल नीचे पहुचते ही लोगों की भीड और उसके खर में खुस आई थी लाला जावलाल ने देखा कि इस भीड में मुख्या पात्र एक अंग्रेज है और वह अंग्रेज सिर से लेकर पैर तक यानिके नाखुम तक पूरी तरीके से भीगा हुआ है लोटा उनके पैर पर आका गिरा था इसलिए चोट लगने के कारण वह अंग्रेज पैर को जो है सहला रहा था कि पैर में चोट लग गई है और वे हलका हलका अपने पैर पर जो है फुदक भी रहा तो नाच भी रहा था अपने विवेग और सूज भूज के आधार पर लाला ज्यावला जल्दी ही पूरी इस्थिति को समझ गई थे अंग्रेज के हाथ में लोटा देखकर उन्हीं सारी इस्थिति का ग्यार हो गया था गिरने से पहले लोटा एक दुकान के छचे से टकराया और वहां उस दुकान पर खड़े एक अंग्रेज को जो है पूरी तरीके से स्नान कराया सामो पान कर आया और फिर उसके जो है जूते पर आ दे तो इसमें लोटे के गिरने की किरिया का जो है बिटा वर्मन किया गया है और अंग्रेट जो है अगर उसको चोप लगती तो वो फुदकता कैसे? वो नाचता कैसे? एक तरीके से वो अपना प्रते के लिया भी कर रहा था तो इसमें जो है मैंने आपको ये फोर्थ वेरा करा दिया है अब जो है आप फिप्थ पैरा देखें फिप्थ पैरा देखें वेटा सूल भी सताबती की बात है बादशाह मैं जो है से जहां से हार कर भागा था और सिंद के रहिस्तान में यानि के मारा मारा फिर ला था किसके सिंद के लिए एक अफसर पर जो है प्यास से उसकी जान निकल गई थी और उस समय एक ब्रह्मन ने उसी लोटे में पानी पिला कर उसकी जान मचाई थी हुमाईन के बाद अकबर ने उस ब्रह्मन का पता लगा कर उससे इस लोटे को जो है ले लिया था और उसके बदले में उसे इसी प्रकार के दस सोने के लोटे प्रिदान किये यह लोटा समराट अगबर को इनके बहुत प्यारा था इसी से उसका जो है नाम अगबरी लोटा पड़ा और वह बराबर इसी से जो है वजुब करता था यह है आपका पहरा गध्यांस आपकी बुक में आम मैं इसकी व्याख्या डीटेल साथ को बताऊंगे लेखकने 16 सतार्थी को जो है एक कल्पनिक गटना का वर्णा करते भी यह कहा है इनकी कल्पना की है लेखकने चाहे वो उसने देखा तो नहीं था लेखकने उस समय यानिकी कल्पना की ऐसा हुआ होगा अकबर के पिता कुन थे हुमाई माई एक बार सेरसहा सूरी से हार कर अपनी जान बचाते विए रैरिस्तान में भुके प्यासे बटक रहे थे माई जो है सेरसहा सूरी से किसी आख्मन में हार गए थे तो उससे जान बचाते विए रैरिस्तान में भुके प्यासे बटक रहे थे एक समय ऐसा आया कि प्यास के कारण उनके प्राम निकलने यानि कि वाले हो गए थे अब गर्मी में प्यास तो लगती और वो भी स्थान कुन सा रहिस्थान था वाले हो गए थे और जो है तभी एक ब्रहमन ने आकर इसी लोटे से उन्हें पाली पिलाया और उनकी प्यास भुजाई तथा उनके प्रांग बच गए हुमाईन के मन्ने के बाद अकबर ने उस ब्रहमान की खोज करवा कर जो है उसको यह लोटे के बदले में जो है दस सोने के लोटे देती है वह पुराना लोटा अकबर को प्रिये था उसने वह लोटा अपने जान से भी अधिक प्रिये था इसी कारण इस लोटे का नाम अकबरी लोटा पढ़ गया था और समराण अकबर नमाज पढ़ने से पहले इसी लोटे से अपने हाथ पैर धोते थे तो इसमें जो है लोटे की काल्पनिक एतिहासे गठना का लेकर किया है कि कौन सा लोटा कब कहां कैसे तो इस तरीके से जो है ये एक काल्पनिक गठना का वर्णा निसमें किया गया है तो बिटा ये मैंने आपको 8 क्लास में लेशन 14 याननी की अकबर नमाज भ़बाता करवाया था इसका पार्ट का साल बढाया था और तो तेर आप इसका की दिकाल्प एक नमा शेय काल्पनिक कौन लोटा है तो इस तरीके से दन रोट आखार का जैसे उन्होंने बताया ना रोटा था और चिलंक्याखार की नोटे की मघ का बढ़ना इसमें किया गया है इस तरीके के एक अखबरी लोटे को त्यार कर सकते हैं पर्ले विल्टा उसमें लोटे में ऐसे फूल पत्तियां गर्डी लोटे तो आप इस तरीके से एक लोटे को जो है कि भी आपकर आपके इंतरगर दिखा सकते हैं तो आज के लिए एट प्लास में इतना ही है बनाइस्ट है